नमस्कार, आदाब, मैं रज़ा अंसारी, hind voice पर आपका स्वागत है। भारतीय जनता पार्टी के लिए, भक्तों के लिए और modi जी के लिए बड़ी खबर है, क्योंकि हम 94 से 101 पर पहुंच चुके हैं और हमने भी ग्लोबल hunger index में सेंचुरी लगा दिया है। आज 116 देशों का ग्लोबल hunger index निकलता है, जिसमें जो है हिंदुस्तान 101 स्थान पर जा चुका है, यानी कि ग्लोबल hunger index भुखमरी के रेशियो में भी हिंदुस्तान ने सेंचुरी मार दिया है। कल तक तो डीजल पेट्रोल पे सेंचुरी चल रहा था, अब जो है ग्लोबल hunger index में जो है हिंदुस्तान ने सेंचुरी मार लिया है, सब कुछ को जो है पीछे छोड़ दिया। आज जो है 116 मुल्कों का जो है भुखमरी का जो है खाका सामने आता है, जिसमें बांग्लादेश, पाकिस्तान और जो है नेपाल हिंदुस्तान से बहुत बेहतर पोजीशन पर जा चुका है। नेपाल 76वें स्थान पर है, बांग्लादेश 76वें स्थान पर है और पाकिस्तान जहां के टमाटर पर, जिनके जहां दूध पर, पानी पर इंडियन मीडिया 2-2 महीने 3-3 महीने भोपू बजाती है, उसका स्थान, पाकिस्तान का स्थान जो है 92 हो चुका है। यानी पाकिस्तान भी ग्लोबल hunger index में हिंदुस्तान से बेहतर है, हमारे मुल्क से बेहतर है। तो modi जी के भक्तों के लिए बहुत अच्छी खबर है, क्योंकि उनको ऐसा लग रहा था कि हम जो है बहुत डेवलपमेंट कर रहे हैं, modi जी के लोग बहुत डेवलपमेंट कर रहे हैं, मगर मीडिया के कुछ वर्ग या हम जैसे जो एंटी नेशनल मीडिया है वो उनको सच नहीं बता रहे हैं। तो लीजिए सच बता दे रहे हैं कि कल तक 2020 में जो रेशियो आया था, जो खाका आया था, जो डेटा आया था, उसमें हिंदुस्तान 107 मुल्कों के श्रेणी में एक 94 स्थान पर था और अब जो नया डेटा आया है 116 मुल्कों का रेशियो निकला है, उसमें हिंदुस्तान 101 स्थान पर जा चुका है। चाइना से लगातार हम बात करते हैं कि चाइना जो है बहुत, चाइना को हमने जवाब दे दिया, चाइना को हमने मुंह तोड़ जवाब दिया, चाइना को जिस तरह से जवाब दिया है वैसा जवाब कोई नहीं देता। तो अफसोस की बात यह है कि चाइना एक स्थान पर है, मतलब ग्लोबल hunger index में सबसे ज़्यादा भुखमरी, कम भुखमरी या सबसे कम जो है बेरोज़गारी चाइना, ब्राज़ील, अमेरिका जैसे मुल्कों में है और वहाँ का इंडेक्स 1 नंबर पर है और हिंदुस्तान 101 नंबर पर है। तो ये तो खैर बड़ी बात है कि हमारी सेना की वजह से 101 भुखमरी वाला मुल्क जो है एक नंबर के मुल्क से लड़ाई कर रहा है और कई मामलों में हमने उनको पछाड़ा भी है, मगर इसका क्रेडिट भारतीय जनता पार्टी पे नहीं जाता, ना ही इसका क्रेडिट प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के ऊपर जाता है। तो सवाल यह है कि जिन भक्तों को ऐसा लगता है या जिन लोगों को ऐसा लगता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की वजह से जो है हिंदुस्तान में बदलाव हो रहा है, 5 ट्रिलियन का जो है इकॉनमी बन रहा है, मईशत बन रहा है, वित्त मंत्रालय भी कह रही है कि हिंदुस्तान जो है 2022 तक, 2023 तक दुनिया का एक जो है प्रगतिशील मुल्क बन जाएगा। तो अब सवाल यह है कि इस hunger index को जो है भारतीय जनता पार्टी कैसे झुटलाएगी और इस hunger index के पीछे क्या जो है भारतीय जनता पार्टी का मंशा है वो भी सामने आ जाएगी, क्योंकि 2020 में हम 94 स्थान पर थे, अब जो है फिसल कर 116 मुल्कों के लाइन में हम जो है 101 स्थान पर हो गए और हमसे सिर्फ 15 मुल्क ही जो है भुखमरी में पीछे है, जिसमें मोज़म्बिक, अफगानिस्तान, फिर उसके बाद जो है मडगास्कर जैसे मुल्कों के नाम सामने आते हैं। तो modi जी के भक्तों के लिए ज़ोरदार तालियां बजाई, क्योंकि जो है अब जो है ग्लोबल hunger index में भी हिंदुस्तान जो है 94 से 101 पर पहुंच चुका है। ज़ोरदार तालियां modi जी के लिए और modi जी के भक्तों के लिए।